हाँ तो बच्चों यहां पर जो चप्टर आप लोग चल ला था वो था इलकोहाल फिनाल और इधर पिछले वीडियो में आप लोगों ने पढ़ा कि प्रात्मिक दुर्तियाक और तृतियाक इलकोहाल में विभेद करने के परिक्षण कि प्रात्मिक दुर्तियाक और तृतिय परिक्षन वबटें बिपहर और लुकास परिक्षन कि आगे हम वेव सेटर में पढ़ना है कि कि कितने परकार और रॉय'll Director इलकोहाल तीन प्रकार के होते हैं प्रात्मिक दुटियक और तृतियक तो उसमें विवेद करने के परिक्षण हो गए हैं अब हमको पाढ़ना है इसमें मुनोहाइड्रीक इलकोहाल को मुनोहाइड्रिक इलकोहाल को बनाने की सामान विदियां मुनोहाइड्रिक इलकोहाल को बनाने की सामान विदियां तो देखें पिछले वीडियो में यह बताया था आपको कि मुनोहाइड्रिक इलकोहाल किसे कहते हैं तो Monohydric Ilkohal का मतलब यह है कि जिसमें OH समू की संख्या कितनी हो? 1 हो क्योंकि Monohydric услов law का मतलब जिसमें OH समू की संख्या कितनी हो 1 हो उसे हम कहते हैं Monohydric Ilkohal जैसे एक जामफिल में हमारे कूर्स में है इतमें this Monthly Ilkohal यह हमको पढ़ना है तो जो मेथिल अल्कोहाल है, इसमें OH समूग की जंक्या कितनी है? एक है, तो इसका मतलब ये मोनो हाइड्रिक अल्कोहाल है, और हमको पाढ़ना है इसमें एतिल अल्कोहाल, C2H5, OH, इसमें भी OH समूग की जंक्या कितनी है? एक है, तो इसका मतलब ये मेथिल अल्कोहाल और ए सकते हैं आर यह तो आर का मंदलब क्सक्राइं अरक अरक किया हो गया ? अरक का मदलब और का मंदलब हो गया कीमी होग तो यहाँर ऐं ही कि हुह हो और तो अननों और यहां Observर्ल कौनसी है तो सबसे पहली जो मोहीडrick ELECULL का this था क्या होगा आर जय अर का मतलब है कोई भी एल्क्ःतमू और यस समुव कि मल्कै कितनी हो एक हो तो वह मोनखटR हम है इसको हमको पढ़ना है तो जैसे पणाने की जो पहली भी जिए यह है वह है कि इसे हेलाइड एलकिल हेलाइड का सूत्र क्या होगा आर एक्स एलकिल हेलाइड के जलब घटन द्वारा जलब घटन द्वारा तो एलकिल हेलाइड लेना हमको एलकिल हेलाइड का सामाने परफला क्या होगा आर एक्स और इसका जलब गटन करना है किसके द्वारा कास्टिक सोडा के द्वारा एन ए ओ यच यह कास्टिक सोडा हो गया यह तो जब इसका जलब गटन होगा कास्टिक सोडा के द्वारा तो यह बन जाएगा एन एक्स बन जाएगा और यह ओ यह यहां है डो जाएगा तो यह बन जाएगा ROG monohydric alcohol plus NaF अब अगर इस सब इक्रिया को हमको methyl alcohol के respect में पढ़ना है यह methyl alcohol बनाना है तो यहाँ पर हम क्या कर देंगे है यहाँ पर methyl कर देंगे और X के स्थान पर चाहे chlorine कर दिया जाए चाहे bromine कर दिया जाए चाहे iodine कर दिया जाए हमानले हम करते हैं methyl chloride तो यह हो जाएगा CS3Cl और यहाँ पर कास्टिक सोड़ा NaOH तो यह हो जाएगा CS3OH और NaCl यह बन जाएगा methyl alcohol बन जाएगा अगर हमको इसी अभी क्रिया में एथिल अलकौहल बनाना है तो यहाँ पर एथिल कर देंगे C2H5 और यहाँ एक्स के स्थान पर माली हमने कर दिया bromine तो यह हो जाएगा C2H5 BR एथिल bromine और कास्टिक सोड़ा से अभी क्रिया होगी NaOH से तो यहाँ पर आ यह पर चान 000 बन जाएगा और यहाँ पर बन जाएगा tob 01 यह पाहली अभी क्रिया है कि मो लाटरिक एल्चोड़ा तो यहाँ पर के लगटन किसके द्वरा करना है कार लगटन करेंगे हैं तो यहां पर क्या है मेथिल ऊफिग एसही से closing थिर क्या होता है कि एक डिरी क्या है । श्चर चोटर का सुथर क्या होता है रसी डबलो ओ या इसको मद्य भी कर सकते हैं ब się सी डबल ओ और डैस इस्टर के जलब गटन द्वारा इस्टर के जलब गटन द्वारा तो इस्टर यह मोनो कारबॉक्स लिकमल क्या अद्वलं को क्या है निकालना है तो यहां पर आर ग्रैस कर यह बन जाएगा आर सी डबल ओ आर तो यह हो गया एश्टर तो यह एश्टर जो है यह मोनो कार्बॉक्सलिक अमल का क्या है ब्यूत्पन है मोनो कार्बॉक्सलिक अमल से बना हुआ एक ब्यूत्पन है उसका यह और अगर यह एलकिल समूं इसी एलकिल समू के समान होगा तो इस एश्टर को बोलेंगे R, C, O, O, R और ये एश्टर हमारा होगा सरल एश्टर क्या होगा ये? सरल एश्टर और अगर माल लीजे यहाँ पर जो एलकिल समू है उससे अलग वाला एलकिल समू यहाँ पर आ गया यहाँ पर इस यश्ट को निकाल दिया हमने कि इसके द्वारा? एथिल के द्वारा तो यहाँ पर बनेगा R, C, O, O, R डैस R, C, O, O, R डैस तो इस एश्टर को हम क्या बोलेंगे? यह भी एश्टर है अगर C, O, O ग्रूप से जुड़े हुए दोनों इलकिल समूह हमारे समान है तो इस एश्टर को हम बोलेंगे सरेल एश्टर और अगर यह दोनों इलकिल समूह यह दोनों इलकिल समूह अलग अलग है तो इसको बोलेंगे हम मिस्टरित एश्टर तो एश्टर दो प्रकार के होते हैं सराльइष्टर हो गया सराल इस्टर का फर्मिला होगा R C O O R सरालाइष्टर की पहचान ये है कि अगर C O O group से जुड़े होए यह दोनों इलकिल समूम, समान हो ज्य सिटा हो यह मेतिल है तो यह भी मेतिल हो यह एतिल है तो यह भी एतिल हो तो उस ester को हम क्या बोलेंगे सरल ester बोलेंगे और अगर सी डबलो गुरूप से जुड़े हुए दोनों एलकिल समूँ अलग-अलग हो हो जैते यह मेथिल है तो यह एथिल है अगर जिन एतिल है तो यह प्रोपिल हो तो इस ester को बोलेंगे हम मिस्ष्रित ester तो एस्टर जो है यह मोनो कार्बॉक्सली कमले का बना हुआ ब्यूत्पन है तो एस्टर काम को का करना है जलाब गटन करना है तो जब जलाब गटन होगा तो यह यहां से हमारा बन जाएगा इसको हम कर सकते हैं इस आर को इसमें जोड़ते हैं और यह बन जाएगा और यह बन जाएगा आर सी डबल ओ अन ए यह बन गया आर ओ एच इल्कोहाल बन गया इसका नाम हो गया मेथिल एसिटेट और कास्टिक सोड़ा से विक्रिया होगी एने ओयाच तो यह मेथिल समूव इसमें जुड़ जाएगा हो जाएगा और यहां जो लॉड़ बन जायेगा यह बन जाएगा सीच त्री सी डबल ओ एने हो गया और लॉड़ हो गया हमारे जो इलकोहल बना वह बना मेथिल इलकोहल अगर यहीं पर हमको ऐधिललकोहल बनाना है तो इसको हम कर देंगे सीटूवस फाईप तो यह हो एथिलेसिटेट और न और सिक्रिया होगी तो यहां पर भी सी टू वेश पाइब और यहां पर बन जाएगा सी डबल ओ यह लावन तो ठीक है मोनो कार्बॉक्सलिक अब लिके बनाने यह मोनो हाइड्रिक के इलकोहाल को बनाने की दो विदियां आपने इस वीडियो में पढ़ा अब इसके बाद का जो बनाने की विदियां वो नेस्ट वीडियो में हो